नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Searchadda24 में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीसीए कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स के बारे में। और जैसा कि आप सभी को पता है कि ग्रुप डी के अंदर इनका 20% सीट रिजर्व रहता है और लगभग 20,000 सीटें जो थी इस बार रिजर्व थी इनके लिए सीसीए कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स के लिए। ग्रुप डी 2019 की दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ और यहाँ पर अगर हम बात करें ग्रुप डी 2019 के अंदर जो सीसीए कैटेगरी वाले जो स्टूडेंट्स हैं यहाँ पर इनको काफ़ी ज़्यादा रिजेक्ट किया जा रहा है। आखिर रिजेक्ट क्यों किया जा रहा है, इसके ऊपर ही हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। और ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है सीसीए कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स के लिए। और आखिर ऐसा क्यों किया जा रहा है हर जोन के अंदर कि सीसीए कैटेगरी वालों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ले लिया गया, बाद में जब फाइनल Panel लिस्ट की बारी आती है तो वहाँ पर उनको रिजेक्ट का रास्ता दिखा दिया जाता है, तो ऐसा क्यों है? तो इसके ऊपर ही हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और जितने भी आपके साथी हैं सीसीए कैटेगरी वाले उनके साथ ये वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर बात ये हो रही है कि जब सीसीए कैटेगरी वालों को रिजेक्ट किया जा रहा है तो वहाँ पर एक रीज़न दिया जा रहा है और रीज़न दिया जा रहा है ये कि 12/4/2019 का। आखिर ये क्या चीज़ है, क्या ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अंदर ये दिया गया था क्या नहीं दिया गया था, हम इस वीडियो के अंदर यही सब जानेंगे। हम ऑफिशियल नोटिस के ऊपर चलेंगे, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया था, नोटिस जो आया था रेलवे का, उसके ऊपर हम लोग चलेंगे और वहाँ से हम लोग वेरीफाई करेंगे क्या ये 12/4 वाला जो मुद्दा है ये बिल्कुल सही है या गलत है। सब कुछ हम बात करने वाले इस वीडियो के अंदर, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए, ठीक है। तो दोस्तों जो आपको स्क्रीन पे ये दिख रहा है, आपको यहाँ पर जो आर्टिकल दिख रहा है स्क्रीन पे, ये ग्रुप डी 2019 का ही आर्टिकल है और ये आर्टिकल मैंने ऑफिशियल नोटिस जो है ग्रुप डी का वहाँ से निकाला था, जो सी ई एन नंबर 2019 आया था R R C one zero दो हज़ार उन्नीस का, उसके अंदर से ये आर्टिकल मैंने निकाला है। और वहाँ पर क्लियर बताया गया था कि अप्रेंटिसशिप वालों का जो मैटर है उसके बारे में अच्छे से बताया गया था कि अप्रेंटिसशिप वालों को कौन से अप्रेंटिस वाले इंक्लूड किए जाएंगे, यहाँ पर सब कुछ बताया गया था। तो एक बार देख लेते हैं इस नोटिस के अंदर क्या-क्या दिया गया था। क्या यहाँ पर मेंशन किया गया था पहले ही कि अप्रेंटिसशिप वालों को निकाल दिया जाएगा, क्या ऐसा लिखा है यहाँ पर? तो हम लोग सब कुछ बात करने वाले हैं, इस नोटिस को ज़रा ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, ठीक है। अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा हो ग्रुप डी 2019 का तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो, क्योंकि यहाँ पर अप्रेंटिसशिप के बारे में ही बताया गया था स्पेशली, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या दिया गया, अगर हम पढ़े ये पैराग्राफ के बता दूँ कौन सा पैराग्राफ है, तो 12.1 है, आप लोग नोटिफिकेशन में जाके डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा था the vacancy to be filled from among the course completed act apprentice, जिसे सीसीए बोला जाता है, ट्रेंड इन रेलवे एस्टेब्लिशमेंट। तो ये सबसे बड़ा डाउट था लोगों का कि क्या हमने कहीं और से अप्रेंटिसशिप किया हुआ है तो क्या हम लोग एलिजिबल हैं, तो नहीं, आप लोग एलिजिबल नहीं हो। सीसीए कैटेगरी के अंदर वही बच्चे इंक्लूड होते हैं जो रेलवे से अप्रेंटिस करते हैं, यानी रेलवे के किसी भी वर्कशॉप से, किसी भी डिपार्टमेंट से अगर आप अप्रेंटिस करते हैं तभी जाके आपको जो 20% का जो सीट रिजर्वेशन मिलता है वो इसके अंदर मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा, ठीक है। आगे बात करते हैं क्या बोला गया था, the national apprentice certificate NSC, ठीक है, जो अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट मिलता है उसे हम एनएससी बोलते हैं, एनएससी, ठीक है, यानी नेशनल अप्रेंटिस सर्टिफिकेट बोलते हैं, जिसे एन जो है आपका देता है, ठीक है, यानी national council of vocational training देता है, जिसे हम लोग एनसीवीटी बोलते हैं, ठीक है। ये तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। आगे बात करते हैं, this will be in the nature of horizontal reservation as in the case of person with benchmarks disabilities, PWD जिसे बोलते हैं, और एक्स सर्विसमैन। तो यहाँ पर जो आपको कोटा मिलता है वो है, होता है हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन, ठीक है। दो तरह के आपके रिजर्वेशन मिलते हैं, जैसे, जैसे कि होता है आपका वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल। वर्टिकल में आपके O B C, S T ये सब आते हैं, और हॉरिजॉन्टल में आपका ये पी डब्ल्यू डी वाले आते हैं, आपके एक्स सर्विसमैन आते हैं, और यहाँ पर सी सी ए कैटेगरी वाले भी आते हैं, ठीक है। यहाँ तक तो क्लियर हो गया, ठीक है। आगे बात करते हैं, जो इंपॉर्टेंट बात बताई गई है वो बताई गई है आपकी 12.2 में। 12.2 का पैराग्राफ आप लोग जरूर पढ़िएगा। यहाँ पर क्या बताया गया है, जिसके तहत क्या हो रहा है कि जो बच्चे डीवी देकर आ रहे हैं ग्रुप डी 2019 का, और उसके अंदर जो फाइनल Panel लिस्ट आ रहा है उनको वहाँ पर रिजेक्ट कर दिया जा रहा है। तो यहाँ पर क्लियर हो जाएगा आपको। यहाँ पर देखिए 12.2 अगर पैराग्राफ देखेंगे तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है, the last date for registration. यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की बात की गई है, ठीक है, ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन। जो ग्रुप डी 2019 का एप्लीकेशन की बात की गई है, ऑनलाइन एप्लीकेशन जो आया था उसकी बात की गई है यहाँ पर। वहाँ बोला गया है कि ऑन और बिफोर 12/4/2019, तो यहाँ पर बोला गया कि 12/4/2019 से पहले, ठीक है, आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। आगे देखिए क्या बोला गया है, of this C N shall be the cut off date for completion of apprenticeship. और यहाँ बोला गया है कि ये जो डेट दी गई है ये डेट ये भी तय करती है कि आपका जो अप्रेंटिस है वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। यहाँ तक तो क्लियर है कि अप्रेंटिस आपकी कंप्लीट हो जाना चाहिए। यहाँ पर बोला कि कट ऑफ डेट भी बताई गई है, तो कट ऑफ डेट भी आपकी यही होनी चाहिए थी, 12/4/2019 से पहले आपकी अप्रेंटिसशिप पूरी हो जाना चाहिए थी। आगे देखिए क्या बोला गया है, a candidate shall be considered to have completed act apprentice trainings only if has appeared in NCVT examination before the last date of registration of online application on or before 12/4/2019। यहाँ भी दोस्तों वही बात बोली गई है कि only if he has appeared in the NCVT examination before the last date. तो इन्होंने बोला है कि जो लास्ट डेट है 12/4/2019, इससे पहले आपका जो एग्ज़ाम है हो जाना चाहिए था। आप लोग एग्ज़ाम में बैठ चुके होंगे, एग्ज़ाम आप लोग दे चुके होंगे, ये ऐसा मानते हैं 12/4/2019 से पहले। अगर आपका एग्ज़ाम इससे पहले हो चुका है तभी आप जाके एलिजिबल हो, ठीक है। यहाँ पे उन्होंने क्लियर कर दिया था, ठीक है। लास्ट डेट भी बता दी गई थी कि 12/4/2019 से पहले आपका एग्ज़ाम हो जाना चाहिए था। आगे देखिए क्या बोला गया, this C N result for the which might not have been declared, ठीक है। However the candidate should submitted the NCVT certificate issued by NCVT during document verification. तो इन्होंने बोला है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे आपको एनएसएस सर्टिफिकेट जो है आपको देना पड़ेगा, ठीक है। बट जो आपका एग्ज़ाम जो है दोस्तों वो 12/4/2019 से पहले पूरा हो जाना चाहिए था। अगर आपका एग्ज़ाम 12/4 से पहले हो चुका है तभी जाके आप लोग एलिजिबल हो, ठीक है। यहाँ पर साफ क्लियर किया गया था उस टाइम पे।
बट अभी जाकर बच्चों में काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन है कि 109 बैच वाले जो बच्चे हैं वो ये सोच रहे हैं कि हमें एलिजिबल क्यों नहीं किया गया, ठीक है। देखिए आपका जो है ट्रेनिंग भले ही बारह चार दो हज़ार उन्नीस से पहले पूरा हो गया हो, ठीक है, बट यहाँ पर जो ये बात बोली जा रही है ना कि examination before the last date, कि आपका बारह चार दो हज़ार उन्नीस से पहले एग्ज़ाम हो जाना चाहिए था। अगर एग्ज़ाम हो गया है तब आप लोग एन एस एस सर्टिफिकेट दिखा के आप लोग एलिजिबल हो सकते हो, ठीक है। बट यहाँ पर बात वही आ जाती है कि आपका जो एग्ज़ाम है बारह चार दो हज़ार उन्नीस के बाद हुआ है, तब जाके आप लोग एलिजिबल नहीं हो, ठीक है। अगर आपका एग्ज़ाम बारह चार दो हज़ार उन्नीस के बाद हुआ है और आपका सर्टिफिकेट बाद में है तो आप लोग एलिजिबल दोस्तों नहीं हो, यहाँ पे साफ क्लियर कर दिया गया था। देखिए आगे क्या बोलते हैं, N S S certificate issued by N C V T, तो जो एन एस एस सर्टिफिकेट होता है वो एन सी वी टी इशू करता है, ठीक है। ड्यूरिंग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपको दिखाना पड़ेगा। अगर आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे एन एस एस सर्टिफिकेट आप लोग सबमिट नहीं करते हो तो क्या बोला गया आगे, which he and she shall not be eligible for reservation as a C C A. तो अगर आप एन एस एस सर्टिफिकेट नहीं दिखाते हो, ठीक है, एन एस एस सर्टिफिकेट अगर आप नहीं दिखाते हो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे, तो आप दोस्तों सी सी ए कैटेगरी के अंदर नहीं बिलोंग करोगे, फिर आपको जनरल कैटेगरी में डाल दिया जाएगा। यही मेन कारण है कि काफ़ी बच्चों को रिजेक्ट कर दिया गया है, ठीक है, इसी वजह से, क्योंकि उनका जो सर्टिफिकेट है वो बारह चार दो हज़ार उन्नीस के बाद इशू किया गया है और इसी की वजह से रिजेक्ट कर दिया जा रहा है। और उनका जो एग्ज़ाम है बारह चार दो हज़ार उन्नीस के बाद हुआ है, उससे पहले होता तो ये रिजेक्ट नहीं होता, ये ग्रुप डी के अंदर होते, ठीक है। यहीं पर ये बात क्लियर कर दी गई थी और इसका ऑफिशियल नोटिस है ये, तो आप लोग इस नोटिस को देख सकते हैं, ठीक है। यही मेन कारण है जिसके वजह से आप लोगों को बाहर कर दिया जा रहा है। यही है बारह चार दो हज़ार उन्नीस का मैटर और यहाँ पे आपको क्लियर कर दिया गया है, सब कुछ आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे सब कुछ पहले ही बता दिया गया था कि अगर आपका एग्ज़ाम नहीं हुआ है बारह चार दो हज़ार उन्नीस से पहले तो आप लोग एलिजिबल ही नहीं हो सी सी ए कैटेगरी के अंदर। सी सी ए कैटेगरी के अंदर वही बच्चे इंक्लूड होंगे जो बारह चार उन्नीस से पहले एग्ज़ाम दे चुके हैं और उनका ट्रेनिंग पूरा हो चुका है और सब कुछ आ चुका है उनका। सब कुछ का मतलब मेरा एन एस एस सर्टिफिकेट है और मार्कशीट है, तभी जाकर आप लोग सी सी ए कैटेगरी के अंदर बेनिफिट उठा सकते हैं। तो यही दोस्तों मेन कारण था जिसकी वजह से काफ़ी बच्चों को अभी बाहर निकाल दिया गया है। और मैं आपको बताना चाहूँगा लगभग बीस हज़ार सीटें थी और उसके अंदर से मेरे हिसाब से लगभग दस हज़ार सीटें भी नहीं फुलफ़िल हुई हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बच्चे रिजेक्ट कर दिए गए हैं। मेन कारण वही है एक सौ नौ वाला बैच का जो मैंने अभी बताया आपको। बाकी दोस्तों इन सबको देखते हुए यही लगता है कि आप सभी को अपना तैयारी अच्छे से करना होगा नेक्स्ट वैकेंसी के लिए। अब आप लोगों को नेक्स्ट वैकेंसी के अंदर ही मौका मिल पाएगा, जो न्यू वैकेंसी आएगी उसके अंदर ही आपको मौका मिल पाएगा। फिलहाल अभी कोई ऐसी अपडेट नहीं आ रही है जिसमें आपको कुछ अच्छा सुनने को मिले, बट यही है कि अगर आप नई वैकेंसी का इंतज़ार करते हैं, नई वैकेंसी आती है तो उसके अंदर में भी आपको बेनिफिट मिल पाए, क्योंकि जिस हिसाब से रेलवे ने पहले ही क्लियर किया था और उसी चीज़ पे टिका हुआ है, क्योंकि हम लोगों ने मॉडिफिकेशन लिंक की भी डिमांड की गई थी, उस टाइम भी यही बोला गया था कि बारह चार दो हज़ार उन्नीस से पहले अगर आपकी अप्रेंटिस पूरी नहीं हुई है, सर्टिफिकेट नहीं आया, तो आप लोग का मॉडिफिकेशन लिंक नहीं दे सकते हैं। तो उस टाइम यही बात हुई थी और इसी बात पे रेलवे अभी भी टिका हुआ है। तो मे बी आगे जाके मुझे नहीं लगता कि कुछ होने वाला है, बट वही है कि न्यू वैकेंसी का इंतजार कीजिए। अगर न्यू वैकेंसी आ जाती है तो आप सभी के लिए बहुत अच्छा बेनिफिट हो सकता है, क्योंकि दोस्तों आने वाले समय में बहुत ज़्यादा कंपटीशन बढ़ने वाला है। क्योंकि आप लोग देख रहे हो कि 109 बैच वाले बच्चे हो चुके हैं, 110 वाले बैच के बच्चे हो चुके हैं, 112 बैच के हो चुके हैं, 111 बैच के हो चुके हैं और अभी फ़िलहाल में 114 तक चलने वाला है। तो काफ़ी ज़्यादा बैच हो चुके हैं अभी तक और लगभग पाँच साल हो चुका है, तो कंपटीशन लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ गया होगा ऑलरेडी। तो आप लोग अपने प्रिपरेशन को अच्छे से कीजिए, ठीक है। मे बी ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी मेरे हिसाब से। और अगर इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट होता है दोस्तों तो आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अगर दोस्तों अप्रेंटिसशिप से रिलेटेड या फिर किसी और सब्जेक्ट से रिलेटेड आपको कोई डाउट हो रहा हो तो आप लोग मुझे Telegram पर भी मैसेज कर सकते हैं। Telegram का लिंक है जो है आपका डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से जाकर आप Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हो मुझे। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।